हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज मैं आपको बताने वाला हूँ दस मोस्ट इम्पोर्टेंट idioms, है ना, जो कि आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में मिलेंगे। ठीक है, तो सर आप तो हर वीडियो में बोलते हो कि ये एग्ज़ाम में मिलेगा, तो हमारे पेपर तो सर सौ ही नंबर का आएगा, आपने तो क्वेश्चन पाँच सौ बता दिए। यही तो बात है, सबको <laughs> सब पढ़ना पड़ेगा, है ना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप देखते जाइए। सबसे पहला देखिए, the gift of the gab. ये मुहावरा बहुत इंपॉर्टेंट है। The gift of the gab का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? वो होता है कि कोई व्यक्ति आपने देखा होगा जिसके अंदर बोलने की कला होती है, है ना, टैलेंट फॉर स्पीकिंग, मतलब कि उसके अंदर है ना बोलने की कला होती है, जिससे अपन उसके क्या हो जाते हैं भैया, अपन उसके हो जाते हैं फैन। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग इतना बढ़िया बोलते हैं कि देखते ही रहो बस उनके सामने, वाह यार। तो ऐसे लोगों को क्या होता है, the gift of the gab, of है यहाँ पर, ऑन लिख दिया मैंने गलती से, गिफ्ट ऑफ, याद रखना इसको। The gift of the gab, that means कि he has a talent for speaking, जिसमें बोलने की कला होती है। तो उसके लिए हम क्या इडियम यूज करते हैं, he has the gift of the gab, कि वाह यार तुम्हारे अंदर तो बोलने की कला है। टू वॉक ऑन एयर, है ना, टू वॉक ऑन एयर ये एक इडियम है और इसका मतलब आप, मुझे लगता है कि इससे ही समझ गए होंगे, है ना। ऐसा लगता है मैं हवा में हूँ, आज इतनी खुशी मिली है। तो इसका अर्थ होता है to be very happy, to be very happy, ठीक है। और ये इन दोनों का अर्थ होता है। टू वॉक ऑन एयर मतलब हवा में उड़ना। हवा में आदमी कब उड़ता है, हैं, जब उसको, जैसे कि मान लो आ, कोई जॉब लग, जॉब का एकदम आपके घर पे बोले कार्ड आ गया, बोले कल से जॉब पे आना है, तो कैसा लगेगा आपको बताओ, फीलिंग नाइस है ऐसे। तो टू वॉक ऑन एयर। एक होता है ऑन क्लाउड नाइन, ये भी याद रखना, इसका मतलब होता है टू बी वेरी हैप्पी। और एक मुहावरा होता है फीलिंग ब्लू, फीलिंग ब्लू, ये भी एक मुहावरा है, लेकिन इसका मतलब अलग होता है। इसका मतलब क्या होता है, फीलिंग ब्लू का मतलब होता है फीलिंग अपसेट। जैसे मान लो आप कभी वो हैं, दुखी हैं, कभी किसी कारण से अपसेट हैं, है ना, तो आप बोल सकते हैं कि today I am feeling blue, आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बहुत बेकार लग रहा है, समझ गए। तो ये फीलिंग ब्लू, ये अगला इडियम है। नेक्स्ट इडियम पे चलते हैं। नेक्स्ट इडियम देखिए आपका क्या है, pie in the sky. Pie in the sky का जो मतलब होता है कि कोई भी चीज़ जो कि संभव ही नहीं है, something that is not possible, जो कि संभव नहीं है, उसके लिए जो मुहावरा यूज होता है वो होता है पाई इन द स्काई. तो आप इसको याद रखिएगा। अगला है मिस द बोट. अब देखिए मिस द बोट, आप बड़ी आसानी से इसको समझ सकते हैं। आप कहीं जा रहे हैं जैसे, है ना, अब आप कहीं जा रहे हैं और क्या हुआ कि आपकी बस निकल गई, तो अब ख़त्म पिक्चर, दूसरी बस आएगी उसका इंतज़ार करेंगे। कई बार हमारे जीवन में अवसर आते हैं। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अवसर जो होता है ना, अवसर के बाल पीछे नहीं होते हैं, अवसर पीछे से गंजा होता है, उसके बाल आगे होते हैं। तो जीवन में हमारे सामने जब कोई अवसर आता है ना, तो चूंकि उसके बाल आगे रहते हैं, जैसे लड़कियों के वो पीछे नहीं रहते हैं बाल, पीछे एक साइड हैं, बहुत सारी नकली भी लगाती है, लेकिन हमको सब पता चल जाता है कि नकली है, मालूम है। हाँ, तो अब उसके बाल आगे रहते हैं, तो जब वो आपके सामने आता है ना अवसर, तो आप उसको पहचान नहीं पाते हो। और जब वो जैसे पलटता है, अब वो पलट गया तो पीछे से तो गंजा है, अब उस आप उसको पकड़ भी नहीं सकते, समझ गए। तो जीवन में अवसर तो आते हैं लेकिन हम उसको पहचान नहीं पाते हैं। तो इसी तरीके से मिस द बोट का अर्थ होता है कि मिस एन अपॉर्चुनिटी। हमारे जीवन में कई बार कोई अपॉर्चुनिटी आई और उसको हमने मिस कर दिया। अगला मुहावरा है फेस द म्यूजिक। देखो इसका मतलब क्या होता है कि कई बार आ, कोई व्यक्ति है जिसने कोई ब्लेम किया है, है ना, कोई उसने गलती की है और वो उस ब्लेम को क्या कर लेता है, एक्सेप्ट एक्सेप्ट कर लेता है। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे कि ही फेस द म्यूजिक. तो फेस द म्यूजिक का मतलब होता है एक्सेप्ट द ब्लेम, ब्लेम जो लगा है उसको एक्सेप्ट करना। बीट अबाउट द बुश, ये यहाँ पे बी यू एस एच, आज मैंने बहुत सारी चीज़ें गलत गलत लिख दी, ये मैंने लिखा है अभी। Beat about the bush, beat about the bush का अर्थ जो होता है वो होता है कि कई बार आदमी जो काम की बात होती है वो नहीं करता है, लेकिन उसके आसपास की बातें करता है जो कि बिना काम की होती है। तो इसका अर्थ होता है अवॉइड टॉकिंग इंपॉर्टेंट, मतलब इंपॉर्टेंट जो बात है उसको अवॉइड करना और फालतू की बकवास करना, है ना। तो इसीलिए बोल, बोला जाता है कि don't beat about the bush, फालतू की बातें मत करो, ठीक है। ये एक मीडियम होता है। आगे बढ़ाते हैं। अगला इडियम है आपका full of beans. Full of beans का जो अर्थ होता है ये होता है लाइवली एंड एनर्जेटिक। मैंने आपको पहले कुछ इडियम बताए थे, तो एक इडियम मैंने आपको बताया था कि fit as a fiddle, fit ये बताया था मैंने आपको कि फिट एज द फिडल. जैसे कोई आपसे पूछे कि हाय how are you, तो आप उसको क्या बोल सकते हैं कि फिट एज द फिडल, मतलब शानदार, ठीक है। तो ये भी एक मुहावरा है। इसी तरीके से फुल ऑफ बीन्स, इसका मतलब होता है लाइवली एंड एनर्जेटिक, है ना। एक और आप बोल सकते हैं alive and kicking, alive and kicking. इन तीनों का अर्थ एक ही होता है। तो आपके एग्जाम में कोई सा भी आ जाए इन तीनों में से, इनका अर्थ होता है लिवली एंड एनर्जेटिक, के बढ़िया अपन शान से, है ना। जैसे वो एक गाना चल रहा है ना, बोले बाकी सब ठीक, बोले बस चल रहा है, तो अपने चल नहीं रहा है, अपने बढ़िया मजे में, कोई दिक्कत नहीं है। In the same boat, in the same boat का अर्थ क्या होता है, इन द सेम सिचुएशन. कई बार क्या होता है कि मान लो कि कोई व्यक्ति अपनी कहानी सुना रहा है, बोले यार भैया मेरे साथ ऐसा हुआ, मैंने कहा क्या हुआ, अरे बोले यार वो किसी से ऐसे बातचीत कर रहे थे तो हमको बातचीत करते करते पाँच साल हो गए और पाँच साल तक मैंने पढ़ाई नहीं करी और अब वो कह रही कि यार पापा नहीं मान रहे।
तो मैंने कहा अच्छा। बोले हाँ क्या करें, बोले तैयारी करूँ अब। मैंने कहा आप कर लो। फिर वहाँ फॉर्म भरने गए तो वहाँ पता चला कि भैया अब एज निकल गई आपकी, पाँच साल पहले से अगर भरते तो हो जाता। अच्छा, तो फिर इधर से मैंने बोला, मैंने कहा I am in the same boat, मतलब मेरी भी यही स्थिति है, मैंने उधर पाँच साल उधर लगा दिए और अब पता चला कि अब तो उम्र ही निकल गई, इसलिए तैयारी कर लो समय से, समझ गए। हाँ, तो इन द सेम बोट का जो अर्थ होता है वो होता है इन द सेम सिचुएशन। जब आप किसी सामने वाले की व्यक्ति की जैसी स्थिति है आपकी भी वैसी है, तो हम बोलेंगे इन द सेम बोट। अगला है get the ball rolling. Get the ball rolling, जैसे आप, आप एक बॉल है, वो बॉल ऐसे पड़ी है, है ना, तो किसी ने बोला कि थोड़ा इसको रोल करो, क्या है पड़ी पड़ी क्या कर रही है, तो गेट द बॉल रोलिंग मतलब टू स्टार्ट डूइंग समथिंग, कुछ करो जिंदगी में, ऐसे ही कब तक पड़े रहोगे, है ना। तो खुद की खोज में निकल, तो किस लिए हताश है, तो खुद की खोज में निकल, तो किस लिए हताश है, तू चल, तेरे वजूद की समय को भी तलाश है, है ना। तो गेट द बॉल रोलिंग, ऐसे खड़े मत रहो, चलो जिंदगी में, ठीक है, टू स्टार्ट डूइंग समथिंग। बोलो समझ गए। अगला है कट एंड ड्राइड। वो एक, एक और है इसके ऊपर एक अच्छी सी शायरी है कि, हम्म, याद नहीं आ रहा मुझे, अभी याद आएगा तब बताऊंगा। Cut and dried, cut and dried का मतलब होता है कि जब कोई चीज़ ऑलरेडी हमने डिसाइड कर रखी है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए हम यूज़ करते हैं इट्स कट एंड ड्राइड, ये तो पहले से ही डिसाइड हो चुका है। अगला देखिए अबोव बोर्ड। अबोव बोर्ड बहुत अच्छा इडियम है, इसका अर्थ क्या होता है देखिए, जैसे कि मैंने किसी को बोला कि यार तुमको है ना ईमानदार होना चाहिए, तो मैं उसको बोलूँगा you should be above board. तो अबोव बोर्ड का अर्थ होता है बी ऑनेस्ट, ईमानदार होना चाहिए, है ना। और आपको भी अपने जीवन में ईमानदार होना चाहिए। जो, जो इंसान ईमानदार होता है उसके कभी कोई समस्या नहीं आती है, समस्या उसके आती है जो बेईमानी से काम करता है, समझ गए। So you should be above board. अगला है एप्पल ऑफ वंस आई। हाँ, एप्पल ऑफ वंस आई, तो इसका मतलब तो आप समझ गए होंगे, हिंदी में भी होता है ये आँख का तारा सबसे प्यारा, ठीक है। तो यही है वो एप्पल ऑफ वंस आई का मतलब होता है वेरी डियर, बहुत ही प्यारा, वेरी प्रीशियस, ठीक है। जैसे आपके लिए भी कोई होगा आंखों का तारा, है ना, समझ गए, जिससे हम बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं। तो आई होप कि आपको ये जो इडियम मैंने बताया ये अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। और मुझे कमेंट करके बताना आपको कैसे लगे idioms. इसके बाद ये सारे इंपॉर्टेंट है, और जिन लोगों ने layer 3 Education का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो वो अच्छे से तैयारी layer 3 Education के ऐप को डाउनलोड करके और वहाँ से स्टोर ऑप्शन में जाके और अपना वीडियो कोर्स बाय करके तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आप तैयारी कर रहे हैं, वर्ग एक मेंस का कोर्स भी लॉन्च हो चुका है। इसके अलावा आप वर्ग दो की तैयारी कर रहे हैं, jail prahari, MPSI, forest guard, PNST, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो डाउनलोड करें layer 3 Education ऐप और शानदार तैयारी करें। इसके अलावा जो बुक मंगवाना चाहते हैं हमारे यहाँ की इंग्लिश ग्रामर की बुक है, तो वो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके मंगवा सकते हैं, double nine double seven six five one two eight two, ठीक है। चलिए, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं हम फिर कल की क्लास में। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.